नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, vastu कंसल्टेंट। मैं आज फिर आपके साथ एक और नई शॉप के बारे में चर्चा करना चाहूँगा। मेरे पास जो इंक्वायरी आई है वो है north facing cosmetic shop. Vastushastra के अनुसार नॉर्थ फेसिंग Cosmetic Shop में सेटअप किस प्रकार से करना चाहिए। आप अपनी नई दुकान, नया Showroom ओपन करने जा रहे हैं तो Vastu Shastra के अनुसार आपको किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे आपका सेटअप होना चाहिए। आप अपनी शॉप को, आप अपने Showroom को रेनोवेट करने जा रहे हैं तो भी आपको मेरी ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखनी चाहिए और समझना चाहिए कि आपका Showroom किस प्रकार से होना चाहिए। आपने अपना Showroom पहले से ओपन किया हुआ है और आपके यहाँ वर्किंग अच्छी नहीं है तो भी आप मेरी इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आपकी जो शॉप है, आपका जो Showroom है, नॉर्थ फेसिंग है और आप इसको नए सिरे से तैयार करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है जो आपका बाहर का रोड, फुटपाथ हमेशा ही नीट एंड क्लीन होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए, उबड़ खाबड़ ऊंचा नीचा टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। आपका अपना जो शटर है, शटर आपका स्काई ब्लू कलर, आसमानी रंग का होना चाहिए। आपने अपने यहाँ पर एमसीबी बॉक्स लगवाना है तो वो कहाँ लगना चाहिए। एज पर vastu सबसे अच्छी दिशा जो मानी जाती है वो ये दिशा मानी जाती है कि साउथ ईस्ट जोन में आप अपना एमसीबी बॉक्स इलेक्ट्रिक मीटर लगाते हैं तो Vastu Shastra के अनुसार बहुत अच्छा माना जाता है। सेकंड ऑप्शन में आप नॉर्थ वेस्ट में वेस्ट वॉल पर यहाँ पर अपना एमसीबी बॉक्स लगा सकते हैं, क्योंकि आजकल मीटर तो सारे पोल पर, इलेक्ट्रिक पोल पर ही लगते हैं। जब आप अपने शटर पर पेंट कराएं तो ध्यान रखें फिक्स ग्लास कराने से पहले शटर पर अंदर और बाहर, यानी शटर के अंदर और बाहर के दोनों हिस्सों पर स्काई ब्लू कलर पेंट कराएं। आपने अपने यहाँ पर एंट्रेंस कहाँ से करनी चाहिए, क्योंकि आपका Showroom साइज में बड़ा है तो आप अपने यहाँ पर सेंटर से, मध्य भाग से एंट्रेंस कर सकते हैं और आपके Showroom की चौड़ाई कम है तो आप अपनी एंट्रेंस नॉर्थ वेस्ट जोन से, इस जोन से आप अपने यहाँ आने जाने का रास्ता बनाएं। आपके यहाँ जो फर्श की ढलान होनी चाहिए वो फर्श की ढलान साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर, साउथ से भी नॉर्थ ईस्ट की ओर और वेस्ट से भी नॉर्थ ईस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए, फ्लोर स्लोप होना ही चाहिए।
इसी के साथ जब आप यहाँ पर टाइल्स लगवाते हैं या पत्थर लगाते हैं तो ध्यान रखना है जो कलर आना चाहिए वो कलर क्रीम कलर आना चाहिए। कौन सा कलर आना चाहिए? क्रीम कलर। किस चीज़ का? फ्लोर टाइल्स का और स्टोन का। आपने अपने यहाँ पर दीवारों पर जो कलर कराना है वो colour off white colour, cream colour करवाना है। यदि आप अलग अलग कलर कराना चाहते हैं तो ध्यान रखें कि जो आपकी अपनी वेस्ट वॉल है इस वॉल पर आप वाइट कलर कराएं। वेस्ट वॉल पर कौन सा कलर कराना है? वाइट। और ईस्ट वॉल पर आपने ग्रीन कलर कराना है और साउथ वॉल पर आपने रेड कलर कराना है। कौन सा कलर कराना है? रेड कलर कराना है। जो आपका अपना फ्रंट का भाग है वो अंदर से भी और बाहर से भी आसमानी कलर का, स्काई ब्लू कलर का होना चाहिए। इस प्रकार आप अपने यहाँ पर चारों दीवारों पर अलग अलग कलर भी करवा सकते हैं। सीलिंग हमेशा ही आपकी वाइट कलर की होनी चाहिए। मैंने अपने इस वीडियो में आपको नई Cosmetic Shop के सेटअप के बारे में बताया कि Vastu Shastra के अनुसार सेटअप किस प्रकार से होना चाहिए। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको अंदर के सेटअप के बारे में बताऊंगा कि आपका काउंटर किस दिशा में लगेगा, आपके अपनी सीटिंग कहाँ होनी चाहिए, स्टाफ की सीटिंग किस दिशा में होनी चाहिए, आपकी स्टोरेज किस दिशा में होनी चाहिए, डिस्प्ले कहाँ कहाँ आपने करनी है, कहाँ पर आपके यहाँ लुकिंग मिरर लगना चाहिए, पीने का पानी कहाँ पर होना चाहिए, मंदिर कहाँ बनाना चाहिए, ये सारी बातें मैं आपको अपनी आने वाली नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। आप मेरी सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। आप Vastu Shastra में रुचि रखते हैं, vastu सीखना चाहते हैं, चाहे आप आर्किटेक्ट हैं, इंटीरियर डिज़ाइनर है या एस्ट्रोलॉजर है या आप कॉन्ट्रैक्टर हैं या आप बुक्स पढ़ने में रुचि रखते हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक सिंपल सरल हिंदी भाषा में लिखी गई है, इसे आप आसानी से पढ़ सकते हैं और इस पुस्तक को पढ़कर अपने यहाँ छोटे-छोटे बदलाव करके भी अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से Vastu Shastra के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं और आप हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेंगी, पेड रहेंगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक और नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।